लाल जी सिंग का जीवन परेचे प्रक्या डी एंडी वैज्ञानिक काशी हिंदू विश्व विद्यालय के पूर्व कुलपती डॉक्तर लाल जी सिंग का जन्म पांच जुलाई 1947 को भारत के उत्तर प्रदेश के जौनपुर जिले के एक छोटे से गाव कलवारी में हुआ था उनके पिता सुर्यन आरायन सिंग एक किसान थे और गाव के मुखिया के रूप में काम करते थे सिंग ने अपनी प्राथमिक शिक्षा आठवी कक्षा तक कलवारी के एक सरकारी स्कूल में की हाला की गाव में वरिष्ट कक्षाओं के लिए कोई अतिरिक्त शिक्षा सुविधा नहीं थी इसलिए उन्हें अपने गाव से दूर पास के गाव प्रताप गंज में एक अन्य स्कूल में भरती कराया गया स्कूल में विज्यान समोव में अपनी बारय वी कक्षा पूरी करने के बाद उन्होंने जुलोजी और साइटू जेनेटिक्स में सनातक की पड़ाई करनी के लिए बनारस हिंदू विश्विद्यालय में दाखिला लिया सिंग ने B.S.C. की उपादी प्राप्त की 1964 में बनारस हिंदू विश्विद्यालय B.H.U. से डिग्री सिंग ने 1966 में B.H.U. में अपनी मास्टर डिग्री कक्षा में सर्वोच अंक प्राप्त किये और यूग्यता के क्रम में प्रथम स्थान पर रहने के लिए बनारस हिंदू स्वर्ण पदक जीता उने 1966 में विश्विद्यालय अनुदान आयोग भारत द्वारा जूनियर रिसर्च फेलोशिप जियारेफ से सम्मानित किया गया था इसके बाद सिंग में सापों में केरियू टाइप के विकास पर अपने काम के लिए बनारस हिंदू विश्विद्यालय में डॉक्टर एट अनुसंधान पर काम किया और 1971 में डिग्री प्राप्त की प्रूफेसर एस पी रे चौदरी के मार्वदर्शन में साइटो जेनेटिक्स के क्षेत्र में उनके डॉक्टर एट शोध के निशकर्षों का सारांश क्रोमोसोमा में प्रकाशित किया गया था लाल जी सिंग को साइटो जेनेटिक्स के क्षेत्र में अपने शोध कार्य के लिए 1974 में युवा वैज्यानिकों के लिए आयाईने से पदक प्राप्त हुआ अप्रेल 1974 में उन्हेस ये सायार के पूल अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया लाल जी सिंग ने कलकत्ता विश्व विद्यालय के प्रानी शास्त्र विभाग में एक शोध सहयोगी के रूप में काम किया लाल जी सिंग एक भारतिय वैज्यानिक थे जिनों ने भारत में DNA फिंगर प्रिंटिंग तकनीक के क्षेत्र में काम किया जा उन्हें भारतिय डिनी फिंगर प्रिंटीब के जनक के रूप में जाना जाता था सिंग ने लिंग निर्धारण के आनवे काधार, वन्यजीव संरक्षन फोरेंसिक और मनुश्यों के विकास और प्रवासन के क्षेप्त्रों में भी काम किया 2004 में भारतिय विज्ञान और प्रोध्योगिकी में उनके योगदान के लिए उन्हें पाध्मश्री प्राप्त हुआ भारत में स्वदेशी डिनी फिंगर प्रिंटीब प्रोध्योगिकी के विकास और स्थापना के लिए सिंग के जीवनकाल के योगदान को मान्यता दी गई और उन्हें भारत में DNA Fingerprinted का जानक कहा गया अगस्त 2011 से अगस्त 2014 तक लाल जी सिंग BHU के 25 वेसी के रूप में कार्यरत रहे खबरों की माने तो BHU का वेसी रहने के दोरान उन्होंने सिर्फ एक रूप्य वेतन लिया वे अगस्त 2011 से अगस्त 2014 तक IIT BHU Board के चेयर्मेन भी रहे मई 1998 से जुलाई 2009 तक वे CCMB के निदेशक और 1995 से 1999 तक Center for DNA Fingerprint and Diagnostic KOSD रहे उन्होंने आन्वे काधार पर लिंग परीक्षन, वन्य जीव सनरक्षन, फोरेंसिक और मानव प्रवास पर काफी काम किया लालजी सिन की मृत्यू 10 दिसंबर 2017 को दिल का दौरा पढ़ने से भारत के वारानसी में निधन हो गया आन्वेर को दौरा पर लिंग दो एका सब्सेंग मृत्री का परिंग का करे शिदेशकार सेव्ड़ के दोगागे